दिल्ली में 5600 करोड रुपए की ड्रक्स बरामत हुई है UPA के शासनकाल में 2006-13 के बीच में सिर्फ 768 करोड रुपए की ड्रक्स की बरामती हुई थी ये वो दोर था जब मुंबई से लेके पंजाब तक ड्रक्स की गिरफ्त में था और अगर एक जगे पे 5600 करोड रुपए की ड्रक्स पकड़ी गई है और ये भी बता दू, 14-22 के बीच में हमारी सरकार ने 22000 करोड रुपए की ड्रक्स पकड़ी किसका जो मुख्या रुपी है, जो किंगपिन है, जिसका नाम तुशार गोयल है जिसका डिकी गोयल के नाम से सोशल मीडिया एकाउंट है वो इंडियन यूथ कॉंग्रेस के आर्टी आई सेल का चीफ है बहुत गंभीर बात है राहुल गांधी की महबत की दुकान में अभी तक नफरत के सामान तो दिख रहे थे अब नशे का सामान भी मिलने लगा है अगर ये आर्टी आई सेल का चीफ था तो आज देश की हर जंता का ये राइट टू इन्फरमेशन है कि कॉंग्रेस पार्टी के साथ इस मुख्यारोपी जो इतने बड़े शायद देश में सबसे वड़े ड्रग कंसाइनमेंट को पकड़े जाने का मुख्यारोपी है उसके साथ क्या संबन है बित्रों आज हम आपके समक्ष एक बहुत गंभीर परन्तु चिंता जनक विशे रखना चाहते है जैसा आप सभी ने अभी मीडिया में देखा होगा कि दिल्ली में 5600 करोड रुपए की ड्रग्स बरामत हुई है ये क्वांटिटी इसलिए महात्पूर्ण है कि यूपीय के शासनकाल में 2006-13 के बीच में सिर्फ 768 करोड रुपए की ड्रग्स की बरामती हुई थी पूरे भारत में ये वो दोर था 768 करोड ये वो दोर था जब मुंबई से लेके पंजाब तक ड्रग्स की गिरफ्ट में था और अगर एक जगहे पे 5600 करोड रुपए की ड्रग्स पकड़ी गई है और ये भी बता दो 14 से 22 के बीच में हमारी सरकार ने 22,000 करोड रुपए की ड्रग्स पकड़ी उससे अधिक चिंता की बात ये है कि इसका जो मुख्या रूपी है जो किंग्पिन है जिसका नाम तुशार गोयल है जिसका डिकी गोयल के नाम से सोशल मीडिया एकाउंट है वो इंडियन यूथ कॉंग्रेस के आर्टी आई सेल का चीफ है बहुत गंभीर बात है यानि याब ये बात साफ हो रही है कि ये राहुल गांधी की महबत की दुकान में अभी तक नफरत के सामान तो दिख रहे थे अब नशे का सामान भी मिलने लगा है और या बात हम आपके समक्ष केवल आरोप लगाने के लिए नहीं कह रहे हैं हमारे पास वो इंडियन यूथ कॉंग्रेस के में मुख्य आरोपी तुशार गोयल का अपॉइंट्मेंट लेटर है यह 24 मार्च 2022 और महत्पुण बात यह है किस अपॉइंट्मेंट लेटर में राहूल गांधी जी और सोनिया गांधी जी का भी जिक्र है मैं आपके समक्ष पढ़े दे रहा हूँ लिखा हुआ है कि डियर मिस्टर तुशार I hereby pleased to appoint you as chairman RTI department of Delhi Pradesh Youth Congress with immediate effect आगे की line important है Indian Youth Congress is confident that you will devote yourself time and energy further strengthening the organization with as the Congress party under the able and dynamic leadership of Shri Rahul Gandhi Ji, Shri Mati Sonia Gandhi Ji, Shri Krishna Allavar Ji in charge Indian Youth Congress and Shri Srinivas B.V. the President अब बताईए अब हमारा सीधे उनसे सवाल है अगर ये RTI SEL का चीफ था तो आज देश की हर जंता का ये right to information है कि Congress Party के साथ इस मुख्यारोपी जो इतने बड़े शायद देश में सबसे बड़े drug consignment को पकड़े जाने का मुख्यारोपी है उसके साथ क्या संबन्द है दूसरा संबन्दों का सिलसिला सिर्फ यहां तक नहीं है ये श्री धीपेंद्र हुड़ा जी के साथ इनकी फोटो है मामला इतना ही नहीं है अन्य वरिष्ट नेता Congress के Organization Secretary केसी विनुगोपाल जी के साथ इनकी फोटो है फोटो तो कई बार पब्लिक डोमेन में कोई भी खिचा लेता है मगर एजनसियों को उसके फोन से दिपेंद्र हुड़ा जी का नंबर भी बरामत हुआ है अब इसके बाद बहुत साफ हमारा मानना है कि दिस इस आ राइट टु इन्फोर्मेशन आफ एवरी सिटिजन अफ दे कंट्री एन हरियाना कि कॉंग्रेस का इस से क्या कनेक्शन है यदी दिपेंद्र हुड़ा जी के साथ ना सिर्फ फोटो है बलकि उसके मुबाइल में उनका नंबर है यूथ कॉंग्रेस का अपॉइंट्मेंट लेटर है जिसमें डाइनमिक लीडर्शिप और ब्लेसिंग्स आफ राहुल जी और सोनिया जी का भी जिक्र है तो अब यह सवाल बहुत गहरे होते हैं जिसमें हमारे दो तीन प्रमुक सवाल है नंबर वन ये जो पैसा बरामत हुआ है ये पैसा कॉंगरेस पार्टी के एक पदादिकारी के ड्रग तस्करी में इंवाल्व होने का है तो क्या इससे पहले अन्य पैसे भी आ चुके हैं कॉंगरेस पार्टी जवाब दे ये शक पैदा होता है दूसरा शक ये जो पैसा है क्या ये चुनाव की प्रक्रिया के लिए तो नहीं प्रयोग हो रहा था पांच हजार छेसो करोड़ रुपए किस परपस से था और कॉंग्रेस पार्टी से इसका क्या संबन्द है तीसरा क्या कॉंग्रेस पार्टी में किसी ड्रग माफिया को या ड्रग पेडलर को अपनी पार्टी का पदादिकारी बनाने में यह शक पैदा होता है कि किसी प्रकार का कोई अरेंजमेंट तो नहीं है हम यह साफ पूछना चाहते हैं कि अगर उनकी सरकार यदी आ जाती तो इस प्रकार के ड्रग माफिया को हर्याना में काम करने के लिए उसी प्रकार की सवाल हैं और यह शक पैदा करते हैं कॉंग्रेस को इस पस्टी करन चाहिए और यह इसलिए गंभीर सवाल हैं क्योंकि आप सभी प्रबुद्ध हैं और मैं देश के प्रबुद्ध नागरिकों से भी कहना चाहता हूं किसी देश को बरबाद करना हो तो दो प्रकार की चीज देश में भ्रम पैदा करने के लिए अनेक अंतर राश्ट्रिय शक्तियों संस्थानों के साथ कॉंग्रेस पार्टी के संबंद यदा कदा उजागर हो रहे हैं अब देश के युवाओं को सीधे नशे में इन्वाल्व करने वाले इतने बड़े कांड के साथ कॉंग्रेस के आफिशल पदारिकारी का सीधा संबंद उजागर होना बहुत गहरे और खतरनाक संकेद देता है अर्थाथ देश कितने गहरे और गंभीर संकट में आ सकता है इन लोगों के हाथ में थोड़ी सी भी शक्ति आने से या आप बहुत सहज रूप से समझ सकते हैं तो हम इसलिए आज इस विशे के उपर गंभीर चिंता विक्ते करते हुए पुनह अपने तीन सवाल कॉंग्रेस से दोराते हैं नंबर वन इस मुख्यार ओपी तुशार गोयल जो की कॉंग्रेस का पदारिकारी है जिसका न्यूपति पत्रूपलब्द है उसका कॉंग्रेस के साथ किस प्रकार का सम्बंद है सिर्फ राजनेतिक सम्बंद है या व्यवसाइक सम्बंद भी है इस रिलेशनशिप इस ओल्ली पुलिटिकल और दिर अंसो एफिनेंशल डायमेंशन इन्वाल दूसरा यह जो पैसा इन्वाल हुआ है क्या ये पैसे की जानकारी कॉंग्र इसने ड्रक के किसी नेटवर्क के साथ कॉंग्रेस के कुछ नेताओं का क्या ऐसा अरेंजमेंट तो नहीं है कि उन्हें आश्वासन दिया हो कि यदि उनकी सरकार आएगी तो जैसे पंजाब ड्रक्स की गिरिफ्ट में आया वैसे हरियाना को भी वो उसका मार्क प्रशस्त करे और इस विशय में अधिक महत्पूर्ण ये है कि कॉंग्रेस के सबसे सीनियर नेता हुड़ा परिवार को इस बारे में जवाब देना है जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं और उनके बेटे कॉंग्रेस के युवा नेता हैं उनके साथ फोटो और उनका नंबर तो हरियाना कॉंग्रेस से चाहिए और जवाब हुड़ा परिवार से चाहिए